हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं sensex और nifty. Sensex और nifty आपने बहुत बार न्यूज़पेपर्स में पढ़ा होगा, बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स पर भी ये सुना होगा, पर ये टर्म्स एग्जैक्टली होते क्या हैं? sensex sensex और nifty आज हम सीखेंगे बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में। देखिए, ज़्यादा टेक्निकल होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको समझाता हूँ sensex क्या है। हमारे पास इंडिया में मेजर दो stock एक्सचेंज हैं। एक है नेशनल stock एक्सचेंज जिसे हम nse भी बोलते हैं, एक है बॉम्बे stock एक्सचेंज जिसे हम bse भी बोलते हैं। nse पे बहुत सारी कंपनीज हैं, ऐसे ही bse पर भी बहुत सारी कंपनीज हैं। अब अगर आप इन कंपनीज की परफॉर्मेंस ट्रैक करना चाहते हैं तो ये इतना ईजी नहीं है, क्योंकि there are hundreds even thousands of companies. तो फिर क्या करा जाए? आप कैसे डिटरमाइन करेंगे कि मार्केट ऊपर जा रहा है नीचे, मार्केट्स की परफॉर्मेंस कैसी है, equity मार्केट्स की परफॉर्मेंस कैसी है? इसके लिए एक ग्रुप बनाएं, यानी कि नेशनल stock एक्सचेंज की टॉप 50 कंपनीज का एक ग्रुप बनाया गया है जिसे बोलते हैं nifty, और बॉम्बे stock एक्सचेंज की टॉप 30 कंपनीज का ग्रुप बनाया गया जिसे बोलते हैं sensex. अब ये ग्रुप्स क्यों बनाए गए? देखिए, ये टॉप 50 और टॉप 30 कंपनीज के जो ग्रुप हैं, जब ये ओवरऑल बढ़ते हैं या गिरते हैं, उससे हमें पता पड़ता है मार्केट्स में क्या चल रहा है, मार्केट्स की परफॉर्मेंस कैसे चल रही है। तो मान लीजिए नेक्स्ट टाइम आप न्यूज़ पढ़ रहे हैं कि nifty 100 पॉइंट्स ऊपर चढ़ा, क्या इसका ये मतलब है कि nifty में 50 कंपनीज थी वो 50 कंपनीज ही राइज हो रही है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हर ग्रुप में हर कंपनी का वेट अलग-अलग है। हो सकता है कि मेजरली ज़्यादातर कंपनीज उसमें राइज करी हैं, पर कुछ कंपनीज नीचे जा रही हो, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है। पर हाँ, मेजरली nifty और sensex का यही मतलब है कि ये ग्रुप ऑफ कंपनीज है जिनसे हम मार्केट की परफॉर्मेंस इवैल्यूएट कर सकते हैं। जैसे कि आप कोई स्कूल देखेंगे, अब आपको जानना है ये स्कूल कैसे परफॉर्म कर रहा है, क्या मैं अपना अपने बच्चे का एडमिशन इसमें लूँ या ना लूँ? तो आप क्या करेंगे, क्या आप जाकर स्कूल में हर एक बच्चे से पूछेंगे कि आपका कौन सा रैंक लगा, आप कितने सक्सेसफुल हैं? नहीं, आप स्कूल के कुछ ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स को चेक कर सकते हैं जिससे आप पता लगा पाएंगे कि स्कूल का परफॉर्मेंस कैसा है। तो ये आज हमने सीखा sensex और nifty क्या होते हैं। आने वाले वीडियोस में हम बहुत सारी अच्छी चीज़ें सीखने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए thank you, good bye.